नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका स्वागत है क्रिकेट प्रदेश के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि भारतीय टीम के वेस्ट इंडीज के खिलाफ playing 11 क्या हो सकता है। दोस्तों ये तो आपको बताएंगे ही आगे, लेकिन अगर आप भी वेस्ट इंडीज के खिलाफ भारतीय टीम का शानदार प्रदर्शन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि क्रिकेट से जुड़ी हर खबर जल्दी से आप तक पहुँच जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय टीम का दक्षिण अफ्रीकी दौरा प्रदर्शन के मामले में काफ़ी खराब रहा। अब भारतीय टीम की नजरें वेस्ट इंडीज के खिलाफ 6 फरवरी से शुरू हो रही घरेलू सीरीज पर है। भारत के सीमित ओवरों के कप्तान रोहित शर्मा फिट हैं और अहमदाबाद में तीन वनडे मैच के साथ 6 फरवरी में शुरू होने वाली छह मैचों की सफ़ेद गेंद की सीरीज में वेस्टइंडीज के खिलाफ टीम का नेतृत्व करते नजर आएंगे। हालांकि इस सप्ताह होने वाली टीम चयन बैठक पर सबकी नजरें होंगी। दोस्तों आपको बता दें कि दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ हाल ही में समाप्त हुई सीरीज में कई सीनियर खिलाड़ियों का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा था, ऐसे में उन पर तलवार लटक सकती है। लेकिन टीम के लिए अच्छी खबर यह है कि बाएं हैमस्ट्रिंग के चोट के कारण दक्षिण अफ्रीकी दौरे से बाहर हो जाने के बाद रोहित शर्मा टीम की अगुवाई करने के लिए तैयार हैं। कैरिबियाई टीम के खिलाफ टी ट्वेंटी मैच 16 से 20 फरवरी तक कोलकाता में होने वाला है। दोस्तों आपको बता दें कि सूत्रों के हवाले से ये माना जा रहा है कि रोहित शर्मा फिट हैं और वेस्टइंडीज के खिलाफ सीरीज के लिए उपलब्ध रहेंगे। विराट कोहली के टेस्ट कप्तान छोड़ने के बाद यह लगभग तय है कि फिलहाल रोहित को ही टेस्ट कप्तान बनाया जाएगा। हालांकि बीसीसीआई उनके कार्यभार और 2022-23 में दो बैक टू बैक विश्व कप में भारत का नेतृत्व करने की जिम्मेदारी को देखते हुए अन्य विकल्पों पर विचार कर रहा है। दोस्तों यह लगभग तय है कि फिलहाल रोहित को ही टेस्ट कप्तान बनाया जाएगा। बीसीसीआई हालांकि 2022 और 23 में लगातार दो विश्व कप में टीम की अगुवाई करने की जिम्मेदारी और काम के बोझ को लेकर अन्य विकल्पों पर भी विचार कर रहा है। तो अब आइए जानते हैं कि Team India की संभावित playing 11 किन खिलाड़ियों में से चुना जाना है। दोस्तों आपको बता दें कि रोहित शर्मा, शिखर धवन, के राहुल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत, ईशान किशन, वेंकटेश अय्यर या हार्दिक पांड्या, दीपक चहर, युजवेंद्र चहल, वाशिंगटन सुंदर, रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और भुवनेश्वर कुमार के बदले हर्षल पटेल या आवेश खान में से किसी 11 को playing 11 में चुना जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि क्रिकेट से जुड़ी हर खबर जल्दी से आप तक पहुंच जाए। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।